है है कि मैं है प्रफ़ेक्ट कट देखने वाले इसे पहले हम लोग ने प्रजिन 20 कंपलिट किया था एक पांट है का कंपलीट कर रखा एंधिसी हमारा और सिर्चे स्पाइल ने याद तंस पर्फ़ेंग को हम किसआउա– सबसे 2 पहले ठीक लिए लुए हिंधी में हम किस प्रक्राइब पाइचानेंगे कि ये पर्फेक्ट है ठीक है numero ya । एक लिए दिया हुआ है कि कि बाइक के किरिया कर लगा हो आपका होगा गोटर चुम जी सिंधी पाख के किरिया केंत में यानी भर्ब केंत में हैना चुका था चुके थे चुकी थे लगा रहा है तो वह संटेंस जोगा वह पास्ट परफेक्ट एंस का होगा जैसे मैं यहाँ पर मैंने कुछ एक्जाम्पल ले रखा है ठीक है आप इससे समझेएगा यहाँ है ठीक है इसके लाश में क्या लगा हुआ है चुके थे तो इस प्रकार यह आपका प्रफेक्टेंस का सेंटेंस है उसी प्रकार नेक्स्ट जाम पहले लोग जा चुके थे जाना क्या हुआ क्रिया हुआ क्रिया हुआ क्या लगा हुआ है चुके थे यानि कि क्रिया के आपको जोए चुकह था चुकिति लगा उड़ेगँ तो वह आपका पास्टेंस के होगा ठीके इसी परकार यहाँ पर देखिए का नियर टिटिप सैंटेंस है गतित तो हमस्ते हैं हमें कौन कौन सासेंटेंस हमें पढ़ना है ठीक bardzo टाइप संटेंस हमें कौन कौन सा सेंटेंस पढ़ना होता है basically हम लोग सारा सेंटेंस कभर कर लेते हैं what हम ये दो सेंटेंस कभर अभी नहीं करेंगे एक ये एक ये ठीक है बाकि ये चालों सेंटेंस one two three four और 4 सेंटेंस हम लोग कभर कर लेंगे इस वीडियों ने ठीक ए टीक है कॉन-kौन दी सेंटेंस है फबस ऐस्ट बान्स निसमिएगा रहे एगा तो तो यह आपका होजागा इंट्रोगिक्टी पॉलस निएटिव गॉटिट आप चलिए एक एक करके हम लोग समझते हैं यह स्ट्रेक्चर के साथ चलिए फ़र्स्ट हमारे पास है आफर्मेटिव सेंटेंस मींस सकारात्मक हुआ ठीक है इसका इस्ट्रेक्चर यह आप या की आधर वर्द याव इसा कह सक्ते हैं है और लाश्ट में फूलस्ट टीक है यह आप को गया इस्ट्रेक्चर आफर्मेटिव सेंटेंस का टिके pass परफेक्ट टेंस के इस्ट्रेक्चर पे सारा का स्बाइनमक永त मपल और इतुए यह संदिनस आपका बनेगा ठीक है चलि तरना है ना यह सारे के सारे जो यह भरवैं ठीके अब यह भार्व एक विए घॉच्छ फोर्म है और क्या दिए इसी भर्व का यह देखिस यूचर फॉर्म है यह हमारे ठाट फॉर्म है तो इसी का यूज हम लोग करेंगे फार्ष्ट परसेक्ट थेंज जितने विए पर जे में जो है भर्व का तिस्तरा फ़र्म ही यूज होता है ठीके जी बात समझ माई गही यान्य कि हम लोग क्या यूज करने वाले हैं यह वाला ठीक है यह वहला भर्व का ठर्वन यह से तो हम लोग हम लोग प्रोनॉम्स करते हैं रीड रीड ठीक है फिर इसका रीड ही होता है ठीक है तो आईए अब हम लोग समझते हैं sentence को इसमें third form apply करेंगे ये वाला ठीक है सारा का सारे यह लग अप्लाइ करेंगे ठीक है चलिए यहाँ पहला example मैं पढ़ चुका था मैं क्या हूँ यहाँ पर subject मैं का होता है ई के सबजिक्ट के बाद आपका लगता है हैड खीक तो आपने हैड भी लग एम ए टो कि आ had to lie लगेगा उसके बाद खाना के आपे क्रिया was के लिया का हहाँ प्रसक्राइब छया को सब्युक्त का यह विजद किति कूंँ सब्सक्राइब लिए उसका सब्सकराएब सब्सक्राइब लग प्रसक्राइब देखे यह फर्स्ट फोर्म हो गया फर्ब का यह सेकंड और यह थोर्ड तोनों का एक ही होता है ठीक है चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं तुम पत्रे लिख चुके थे तो तुम का क्या हो जाता है gw suivi तो है अपने लगा दिया उसका लिखना रीट होता है राइड का तीसरा फ़र्म ह होता है वो र टीक शुक्क सека अब इसे अलेटर पत्रिफ ना क्या होता है प्तलिक होता है लेटर व रीटिन मतलब लिखना ठीक है टीटिन ए लेटर गोट इट चलिए नेक्स एक्जांपल हम समस्ते हैं नेक्स्ट है यहाँ पर मोहन मोहन विद्यालाई जा चुका था तो मोहन सब्जेक्ट है उसका हैड अपने लगाया सब्जेक्ट प्लस हैड फिर आपका भाट जाना के फ़र्स्ट तरफ्राइच रट फिर फ्रोट को नोट को बेंट वहन उसका दिया आपका अब्च्ट हो चुका है एसकूल ठीक है यानि का दरवर्ड गौट इड़ कि चलिए अब यह हमारा कम्त्रीट हो चुक्या फ्रमेटिभ अप चलते हैं नियुक्त सेंटेंस में ठिके देखिए नि होजाता था ठीक है मेल भर्ट direct move हो जाता था लेकिन इसमें देखा जाए तो इसमें क्या आपका भार्ट से पहले नोट आथा यानि की हरके बाद आपको पहले नोट लगाना है ठीक कि सब लिकदि का लगा ना फाटको लगाना एंट रिक jewels structure प्युहां पर command करिए ठीक है जी आई यह लोग example को देखते हैं मैं नहीं खाठ चुका था मैं क्या होता है आई तो subject हो गया आई उसका हैड लगता है तो आपने हैड लगा दिया तो आई हैड उसका देनोट आपको लगाना है ठीक है हैड नोट तो आपका ये लगेगा ही लगेगा सब्जेक्ट के बाद उसका भर्ब तो चेंज होगा भर्ब अलग लग रहेगा तो अलग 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 उसका सेंस निकलेगा लेक में हैड नोट तो लगेगा ही सब्जेक्ट के बाद उसके बाद अपका भर्ब लगेगा उसका पढ़ अबजेक्ट और लास्ट में से फूल स्टोब ठीक है चलिए आई यह हम लो समझते हैं मैंने ही खा चुका था था तो आई हड़ाद नोट सॉड़ी मैं नहीं खा चुका अब नहीं कि खो सोच चुका था टिक है regulate चलि मैंने इसी को सुधार दिया इंदी में गाना का सिंग सौंग होता है जो गा रहाए ब्यक्ति तो उसको बोलेंगे यह देखिए यह जो है आपका यह आपका होगे ऑबजेक्ट गाना सौंग हो गया और यह जो है गाना यह जो लिखा हुआ है इसका मतलब है यह हमारा भर्व है ठीक है तो यह जो गानात होता है इसका होता है sing sing and sung sung ठीक है तो इस्टाट फर्म यूज करना है यानि कि sung got it तो यह आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा जी यह आपका हो जाएगा रीता हैड़नोट संग एस अंग यह होगे आप अबजिक्ट ठीक है चलिए नेक्स्ट है बे लोग नहीं आ चुके थे तो बे सब्सक्राइब कर दे होता है उसका हैट अबानाल अपने लगा दिया उसका कम कोथा कम के था खूआ कर यह होता है खूए कर दोद मना चुका हूं कूरी पर आपको मिल जाए तीक मैं हो लुक्त सुआ है नहीं झाच चुकी थी तो यहाँ देखिये बह्स क्या होता है ही भी होता है अपहां फॉस्का मेल है ठीक है यानि कोई लड़की यह ठीक है यहां पर आता हुआ भी द्याले जा चुका था तो इट मेंस की वह कोई मेल है ठीक है तो यहां पर चुकी थी लगा हुआ है क्या है कोई मेल है ओके कोई लड़की है तो हो जाएगा फ़सी उसका सब्जेक्ट हो चुका है उसका ह रगाए है तो हैड Knights असका जानाक की अग्लothन किया होता है Go when to Go on to market ये यह मार्के भी अब्जेक्ट कि चलिए नेक्स्ट अन्टेर्स नहीं लतर था है तृwentत को घण सब्सक्राइब चुआ ही चली इस प्रकार यह आप away चली को चुका है इन्ट्रोक सेилась है इसमें क्या है appreciate है गाइगा उसके बाद subject उसके रख मेन वरभ आएगा उसका अबजेक्ट ओर लास्ट हम्र्ट कुश्चन मार्क ठीक है यह अब इसी पर हम को यहांप एक्जामपल को समझते हैं क्या बहुत हो चुका था ठीके पहले क्या आएगा सब्जिक पहले हैड आएगा है तो आए गा और जिक स्क्राविट्ट का जाए है ही चुकाथा लगा हुआ है इसकी और यहां देखिए हैड हैड ही सिलिप का तीसरा फॉर्म होता है सेलिप्ट ठीक है और लास्ट में क्वेस्टनमार्क रेना मत भूलिए हैगा नेक्स है कि वे लोग आचुके थे तो हैड लागेगा पहल जा चुकी थी तो यहाँ पर लगा वह चुकी थी इसकी वह कोई लड़की है ठीक है तो यहाँ देखिए हैड पहले होगा उसका शी होगा ओके उसका गोल भार भूलागेगा देखिए सब्जिक्ट बहुत भार लगता है तो गोल टू एसकुल यह हो गया ऑब्जेक्ट ओके और लाष्ट नों कुष्टन मार्क गोटिट चलिए नेक्स एड़ाम लोग समझते हैं तो गोटिट नेक्स एड़ामपल है क्या हम लोग किताब पढ़ चुके थे तो हैड हम लोग कोट रही तो वी आपका सब्जक्ट हो चुका है यहाभ बी न क्यूद एबुट डिट डिट रिड रीड रीड रीड़ रेड यह अपका पर रीड जो है यह यह फ़र्जट नहीं है यह करपका ठेड फोन्हें ठीक ह पिर यद रखे रहे चलिए औरब ल discoveries है नेक्स्ट सेंटेंज में जो की लाट सेंटेंस होगा से इन्टोटी प्लस निगेटिफ सेंटेंस प्लस इंट्रूम नेटिब सेंटेंज इसमें क्या होगा ज्यादा अंतर नहीं है इसमें और उसमें ज्यादा अंतर नहीं है आपको compare करके में देखा दूंगा ठीके इसमें देखें सब्जेक्ट के बाद जो है डारेक्ट में भरबा जाता था लेकिन इसमें सब्जेक्ट के बाद पहले नोट आएगा फिर में भरबाएगा ठीक है यह आप याद रखेंगे ठीक है है फिर सब्जेक्ट ठीक है उसके बाद नोट फिर हर्पका ठाट फॉर्म फ थ्वेस्ट फ़र्म भरत नीस जंञा इंकि in नो इटना ज़िए झाल कि यह सुंट करें उनर चागो ऊपएब क्या यह लोग स्कूल नहीं जा चुके थे तो पहले आईगा हैड उसका सब्जेक्ट बेलो का दे होता है सब्जेक्टाप का हो चुका है दे उसका लगे रहा सब्जेक्ट लगा दिया ये नोट रहा उसका जान लाशाद का थ्पॉर्म we will go bend own होता है उसका ऑपुग सब्जेक Suppose लुप लगत उस گें निकस्ट इंपर ते क्या इसे वह उसे नहीं बीट्ट करसे है ऑफ ही पढ़े सब्जेक्ट होगए सोड़ी पहले हैरोगा है अपने लगा दिया अध क्या होता है ही होगा योगा क्योंकि चुकात लगा हुआ है इस्ट में स्किको पूइं लडगा Bardzo गूर्ण उसका सब्जेक्ट बन चुका है यह अपने लगा दिया इससे का दिखें यहां पर ही होता है यह तो आपका सब्जेक्ट है यह बहा जो है बहा का भी ही होता है और उसे का भी ही होता है बहा का भी ही होता है लेकिन यह आपका सब्जेक्ट है यह आपका अब्जेक्ट है सब्जेक्ट सब्जेक्ट होने में क्या क्या तब्दील होता है क्या क्या चेंज होता है मैं आपको बत ठीक है अब्जिक्ट सब्जिक्ट रहे तो क्या होगा और अब्जिक्ट रहे तो क्या होगा ठीक है आई यह सब्जिक्ट आपको रहे ही ठीक है लेकिन यह आपका अब्जिक्ट बन रहा है तो यह आपका बन जाता है हीम एचाई एम हीम अगर आपका सब्जिक्ट है तो यह आपका इठी रहता है ठीक है अगर आपका सब्जेक्ट है यू तो यह आपका जब अब्जेक्ट बन रहा होता है तो इसका भी यू ही होता है ठीक है उसी प्रकार और भी हम लोग समझते हैं उसके बाद आपका सब्जेक्ट मान लीजी है वी मतलब हम लोग तो इसका हो जाता है आई आए मतलम मैं होता है तो यह आपका होता है टीके सु इस परकार यह पर सब्जेक्ट सब्जीक्ट यह रहता है उब आगव सब्सक्राइब किया है तो अच्छा है पर दो झाल